Redmi Note 10 series काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव प्राइस के अंदर India में लॉन्च हुआ है और काफ़ी सारे हमें यूज़फुल फीचर्स भी देखने को मिलता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी Redmi Note 10 series के बारे में कुछ बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल फीचर्स के बारे में बात करेंगे। जो सबसे पहला फीचर है इसके लिए हमें simply settings, always on display and lock screen, तो यहाँ पे हमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा कॉन्स की भी अगर मैं बात करूँ तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले इसका नाम है, लेकिन ये सिर्फ यहाँ पे 10 सेकंड के लिए विजिबल है और अगर आपने बैटरी सेवर को ऑन करके रखा है तब ये आपका काम नहीं करेगा। इसके लिए आपको इस ऑप्शन को ऑफ करना होगा। तो बात करें अगर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ सिग्नेचर्स, क्लॉक वगैरह देखने को मिल जाएगा। तो आप अपने अकॉर्डिंगली इन सारे सेटिंग्स का इस्तेमाल कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप अपने custom image always on display के अंदर रखना चाहते हो तो देन आप सिंपली अपना जो कस्टम इमेज है उसे आप इस तरह से ऐड कर सकते हो। आप गैलरी से डायरेक्टली ऐड कर सकते हो। तो जस्ट एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे इसे सेट करता हूँ और इसे जस्ट सिंपली अप्लाई करता हूँ और जैसे मेरा स्क्रीन लॉक होगा आप यहाँ पे देखोगे थोड़ी देर बाद जो मैंने सेट किया वो आ जाएगा। तो इस तरह से ये 10 सेकंड तक जलेगा, इसके बाद ये भी ऑफ हो जाएगा। नेक्स्ट फीचर की अगर मैं बात करूँ तो होम के अंदर जो आप लोगों को तीन बटन्स देखने को मिलता है, सबसे पहला वाला बटन कुछ देर तक आप लोगों को प्रेस करके रखना होगा, देन सेटिंग्स, और यहाँ पर भी आप लोगों को काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा। तो सबसे जो पहला है वो ट्रांजिशन इफेक्ट्स। आप जैसे ही स्वाइप करोगे तो स्वाइप का जो स्टाइल है वो किस तरीके का रखना चाहते हो उसका आप लोगों को सबसे पहले एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। देन अगर मैं बात करूँ डिफ़ॉल्ट स्क्रीन की, तो अगर आप किसी को भी डिफ़ॉल्ट स्क्रीन के ऊपर सेट करके रखना चाहते हो तो फॉर एग्जांपल मेरा ये था, अभी अगर मैं इसे करना चाहता हूँ तो देन आप ये चीज़ भी कर सकते हो। बाद में अगर बात करें तो होम स्क्रीन लेआउट में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फोर इज टू सिक्स मेरा डिफ़ॉल्ट है, फोर इंटू सिक्स। अगर आप फाइव इंटू सिक्स करना चाहते हो तो आइकन का साइज थोड़ा सा छोटा हो जाएगा और एक साइड में आपका फाइव आइकन्स देखने को मिलेगा। तो इस तरीके का काफ़ी सारे सेटिंग्स आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। उसी तरह से नेक्स्ट फीचर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को मोर वाले ऑप्शन के ऊपर जाना होगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा शो मेमोरी स्टेटस। तो इसका फ़ायदा क्या है, तो आपका फ़ोन का जितना भी रैम फ्री स्पेस है उसे आप यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट फीचर के लिए हमें settings, then notification and control center, control center style. जो डिफ़ॉल्ट कंट्रोल सेंटर हमें देखने को मिलता है वो कुछ इस तरीके का है, लेकिन अगर आप नया कंट्रोल सेंटर का इस्तेमाल करना चाहते हो तो देन यहाँ पे न्यू वाले वर्जन के ऊपर आप लोगों को टैप करना होगा। और यहाँ पे अगर आप लोग लेफ्ट साइड से स्वाइप करोगे, सॉरी राइट साइड से अगर आप लोग स्वाइप करोगे तो कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा। और अगर आप लेफ्ट साइड से स्वाइप करोगे तो आपके फ़ोन में जो भी नोटिफिकेशंस वगैरह आया होगा उसे आप देख सकते हो। नेक्स्ट फीचर के लिए सेटिंग्स, फिर होम स्क्रीन, स्क्रीन नेविगेशन, यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा मिरर बटन्स। तो इसका फायदा यही है कि ये जो बैक वाला और ऑप्शन वाला बटन है ये आपस में स्वाइप हो जाएगा। नेक्स्ट फीचर के लिए settings, always on display and lock screen, और यहाँ पे हमें ऑप्शन देखने को मिलता है double tap to screen on और ऑफ। इसका फ़ायदा यही है कि अगर आपका फ़ोन लॉक हुआ है और अगर आप लोगों को सिर्फ टाइम वगैरह देखना है तो सिंपली आप लोगों को डबल टैप करना होगा और नोटिफिकेशन टाइम वगैरह आप चेक कर सकते हो। नेक्स्ट फीचर के लिए सिंपली आप लोगों को नोटिफिकेशन पैनल को नीचे की तरफ लाना होगा और यहाँ पे काफ़ी सारे नोटिफिकेशन के अंदर हमें शॉर्टकट्स देखने को मिलता है। और अगर आपका किसी का काम ज़्यादा है, अगर आप लोगों को इसे आगे पीछे करना है तो इसके लिए सिंपली यहाँ पे एडिट वाला बटन आपको देखने को मिल जाएगा और नीचे यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस दिया गया है, तो आप अपने अकॉर्डिंगली इन सारे शॉर्टकट आइकन्स को अरेंज कर सकते हो। नेक्स्ट फीचर के लिए सेटिंग्स, एडिशनल सेटिंग्स, और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा क्विक बॉल का। तो क्विक बॉल क्या है, तो कुछ और शॉर्टकट्स अगर आप ऐड करना चाहते हो तो उसे आप यहाँ से कर सकते हो। तो अगर आप यहाँ पे क्विक बॉल को एनेबल करोगे तो साइड में एक छोटा सा बॉल टाइप का आपको देखने को मिलेगा। सिंपली इसके ऊपर आप लोगों को टैप करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो और चार शॉर्टकट्स आप ऐड कर सकते हो और इन सारे शॉर्टकट्स को आप अपने अकॉर्डिंगली अरेंज भी कर सकते हो। तो डिफ़ॉल्ट यहाँ पे चार तरीके का शॉर्टकट्स दिया हुआ है। तो एकदम नीचे की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे स्क्रीन शॉट का दिया हुआ है। तो सिंपली अगर आप लोग इसे टैप करोगे तो देन आप यहाँ पे देख सकते हो स्क्रीनशॉट आ गया। और स्क्रीनशॉट से याद आया, अगर आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेने के बाद उसे अगर आप लोगों को स्क्रॉलिंग स्क्रीनशॉट यानी कि फुल स्क्रीनशॉट लेना है तो सिंपली यहाँ पे आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है और उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल वाले बटन के ऊपर टैप करना है। और नॉर्मली क्या होता है कि स्क्रीनशॉट अगर आप लोग लेते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो एंटरप्राइज मोड, यही तक आप स्क्रीनशॉट ले पाओगे। अगर आप लोगों को नीचे की तरफ भी लेना होगा तो इसके लिए अलग से स्क्रीनशॉट लेना होगा। तो इस वजह से आप फुल स्क्रीन का जो स्क्रीनशॉट है उसे आप ले सकते हो। अब नेक्स्ट फीचर की अगर मैं बात करूँ तो वो हमें देखने को मिलता है यहाँ पे म्यूज़िक प्लेयर के अंदर। बहुत सारे लोगों को गाने का कुछ पार्ट्स पसंद आता है, उसके लिए वो फिर से सर्च करते हैं, उसे डाउनलोड करते हैं। लेकिन अभी आप लोगों को इसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास कोई भी सॉन्ग है और उस सॉन्ग का अगर पर्टिकुलर कोई भी पार्ट अगर आप एज ए रिंगटोन सेट करना चाहते हो तो सिंपली उस सॉन्ग के अंदर आप लोगों को आना होगा, थ्री डॉट्स पे टैप करना होगा और यहाँ पे आपको रिंगटोन एडिटर देखने को मिलेगा। तो आप इस बार के जरिए उस सॉन्ग का पर्टिकुलर जितना एरिया रखना चाहते हो आप अपने अकॉर्डिंगली रख सकते हो। और अगर आप लोगों को थोड़ा बहुत इधर उधर करना है तो यहाँ पे प्लस और माइनस का साइन दिया हुआ है, तो इसकी मदद से आप यहाँ पे इस बार को थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हो। इसे करने के बाद सिंपली आप लोगों को सेट एज रिंगटोन पे सेट कर देना है और जो एरिया आपने सेट किया वही आपका एज ए रिंगटोन सेट हो जाएगा।
और अब तक अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट फीचर के लिए हमें सेटिंग्स के अंदर जाना होगा, देन एडिशनल सेटिंग्स, और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा क्लियर स्पीकर। तो कभी कभार स्पीकर के अंदर धूल मिट्टी हो जाता है और हमें पता भी नहीं चलता, तो इसे सिंपली ऑन करने के बाद जो भी धूल मिट्टी है वो क्लियर हो जाएगा। और यहाँ पे आपको इसे फुल वॉल्यूम के अंदर 30 सेकंड्स तक प्रेस करके रखना होगा। तो इसके लिए सिंपली आप लोग को इस फीचर को ऑन करना है, गॉट इट पे टैप करना है और यहाँ पे आप देखोगे फुल इस, इस तरीके का एक साउंड आएगा। नेक्स्ट फीचर के लिए settings, then always on display and lock screen और ग्लैंस फॉर एम आई। इसका फ़ायदा यही है कि लॉक स्क्रीन के अंदर अगर आप चाहते हो कि आपका जो वॉलपेपर है वो ऑटोमेटिकली चेंज होता रहे नेटवर्क के थ्रू, तो इस फीचर का आप इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसके बाद जो नेक्स्ट फीचर है, इसके लिए आप लोगों को कोई भी वायर्ड ईयरफोन वगैरह ऐड करना होगा, यानी कि 3.5 पॉइंट mm जैक के ज़रिए। और अगर आपके पास कोई भी ब्लूटूथ ईयरफोन है तो देन इस फीचर का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। इसके लिए सिंपली म्यूजिक प्लेयर में आना होगा, थ्री डॉट्स पे टैप करना होगा और उसके बाद यहाँ पे हेडफोन एंड ऑडियो इफेक्ट, ये वाला जो सेक्शन है ये आपका एनेबल हो जाएगा। अगर आपने मान लीजिए ब्लूटूथ के ज़रिए सॉन्ग्स वगैरह प्ले कर रहे हो तो देन ये ऑप्शंस आप नहीं काम में ले पाओगे। तो इसके लिए जो 3.5 पॉइंट mm जैक है इसे आप लोगों को इंसर्ट करना होगा, इसके बाद ही आप इन ऑप्शंस का इस्तेमाल कर पाओगे। इसके बाद हमें यहाँ पे काफ़ी सारे प्रीसेट्स और इक्विलाइज़र देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सारे ईयरफोन्स वगैरह है। तो इन सब का इस्तेमाल करके आपका जो आउटपुट है ऑडियो का उसे आप और ज़्यादा एनहेंस कर सकते हो। ओके, अब नेक्स्ट फीचर की अगर मैं बात करूँ, अगर आप इस तरह से रिसेंट मेनू पे आते हो तो कभी-कभार हमारे कुछ पर्सनल जैसे कि व्हाट्सएप वगैरह भी यहाँ पे आप देख सकते हो। और अगर आप ट्रेन बसेस में ज़्यादा ट्रैवल करते हो तो सामने वाले पर्सन वो सारा चीज़ देख पाएगा। तो अगर आप इन सारे एप्लीकेशंस को ब्लर कर देना चाहता हो ताकि रिसेंट मेनू पे आने के बाद भी वो चीज़ ना दिखे, तो इसके लिए सिंपली जो एप्लीकेशन आप उस ब्लर करना चाहते हो उस एप्लीकेशन के ऊपर कुछ देर तक प्रेस करके रखना है। यहाँ पे सेटिंग्स वाला आइकन दिखेगा, यहाँ पे आप लोगों को टैप करना है और यहाँ पे ब्लर ऐप प्रीव्यू इस तरीके का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसे सिंपली आप लोग को ऑन कर देना है और गैलरी के अंदर मैंने कर दिया। और गैलरी के अंदर आप अगर आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो गैलरी वाला सेक्शन है ये ब्लर हो गया है। तो इस तरह से आप किसी भी एप्लीकेशन के अंदर ये चीज़ कर सकते हो। बस उस एप्लीकेशन को आप लोग को ओपन करना है, कुछ देर तक प्रेस करके रखना है, सेटिंग्स पे जाना है और ब्लर वाला जो ये ऑप्शन है ब्लर ऐप प्रीव्यूज, इसे आप लोगों को ऑन कर देना है। अब नेक्स्ट जो फीचर है ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल फीचर है और इसके लिए सिंपली आप लोगों को गैलरी के अंदर आना होगा। और गैलरी के अंदर हम लोग काफ़ी सारे फ़ोटोज़ क्लिक करते हैं, कुछ को डिलीट भी कर देते हैं।
और गलती से अगर मान लीजिए कोई इंपॉर्टेंट फ़ोटो वीडियो डिलीट आपका हो जाता है तो उसे आप किस तरह से रिकवर कर सकते हो। तो इसके लिए सिंपली आप लोगों को थ्री डॉट्स पे टैप करना है, सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पे आप लोगों को ट्रैश बिन देखने को मिलेगा। और आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने जो दो फोटो को अभी अभी डिलीट किया उस फोटो को अभी मैं यहाँ से चाहूँ तो परमानेंटली डिलीट भी कर सकता हूँ और रिस्टोर भी कर सकता हूँ। तो दोनों फोटो को यहाँ पे मैंने रिस्टोर कर दिया और यहाँ पे आप देख सकते हो वो दोनों फोटो आ चुका है। तो गलती से अगर आप डिलीट कर देते हो तो उन सारे फोटोज़ को आप फिर से रिकवर भी कर सकते हो, लेकिन इसका एक ड्रॉबैक यही है कि अगर आप 30 दिन के अंदर अंदर उस फोटो को नहीं रिस्टोर करते हो तो देन वो आपका परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। नेक्स्ट फीचर की अगर मैं बात करूँ तो इसके लिए settings, always on display and lock screen, और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉन्च कैमरा। तो इसका फ़ायदा यही है कि अगर आप लॉक स्क्रीन पे हो और इमीडिएटली अगर आप लोगों को किसी चीज़ का पिक्चर या फिर वीडियोस वगैरह क्लिक करना है, इसके लिए सिंपली ये जो वॉल्यूम डाउन बटन है इसे आप लोगों को टू टाइम्स प्रेस करना है और आपका जो कैमरा है वो ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। फ़ोन को यहाँ पे अनलॉक करने की ज़रूरत नहीं है, लॉक रहते ही आप अपने फ़ोन से फोटोज़ वीडियोज़ ले पाओगे। अब यहाँ पे एक और काम के फीचर के बारे में बात करते हैं। तो सिंपली आप लोगों को फाइल मैनेजर के अंदर आना होगा, किसी भी फाइल को आप किस तरह से हाइड कर सकते हो। तो एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे मान लीजिए इस फोटो को हाइड करना चाहता हूँ, तो सिंपली आप लोगों को यहाँ पे मार्क करना है, मोर पे जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मैक प्राइवेट। तो सिंपली यहाँ पे मैक प्राइवेट के ऊपर टैप कर देना है और इसके लिए आप लोगों को सबसे पहले तो कोई भी पासवर्ड पैटर्न वगैरह ऐड करना होगा। इस तरह से आप वो चीज़ सबसे पहले सेट कर लीजिए और इसके बाद आप यहाँ पे देखो कि वो जो फाइल है, वो जो इमेज है वो सक्सेसफुली हाइड हो चुका है। अभी बात करते हैं कि उस फोटो को आप किस तरह से व्यू कर सकते हो। तो इसके लिए सिंपली आप लोगों को इस तरह से पुल करना होगा और यहाँ पे आपने जो भी पासवर्ड वगैरह एंटर किया है वो आप लोगों को डालना होगा और यहाँ पे आप देख सकते हो वो जो फोटो है जिसे मैंने हाइड किया, तो इस तरह से आप सारा फोटोज़ वीडियोज़ फाइल्स वगैरह आप देख सकते हो। इसे अगर आप लोगों को फिर से अनहाइड करना है तो सिंपली इसे मार्क करना है, देन यहाँ पे आप लोगों को रिमूव वाले बटन के ऊपर टैप करना है। किस फोल्डर में आप उस फाइल को रखना चाहते हो उस फाइल के अंदर आना है और देन यहाँ पे आप लोगों को रिमूव वाले बटन के ऊपर टैप कर देना है और यहाँ पे जो प्राइवेट फाइल है वो सक्सेसफुली मूव हो चुका है यहाँ से। अब एक और फीचर की अगर मैं बात करूँ वो हमें देखने को मिलेगा यहाँ पे नोट्स के अंदर। तो नोट्स के अंदर आने के बाद आप लोगों को सिंपली इस तरह से स्वाइप करना है, यहाँ पे सेटिंग्स के ऊपर टैप करना है, यूज टास्क टूल बॉक्स इसे आप लोगों को ऑन कर देना है और यहाँ पे आप लोगों को एक बार दिखेगा, अगर आप इंपॉर्टेंट कोई भी नोट्स वगैरह लिख के रखना चाहते हो तो इसका आप इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे आप किसी भी एप्लीकेशन के अंदर ही क्यों ना हो।
ये चीज़ आप देख सकते हो। तो सेटिंग्स में या फिर किसी भी एप्लीकेशन में अगर आप हो तो वो चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। उसी तरह से नोट्स के अंदर हमें एक और अच्छा फीचर देखने को मिलता है वॉइस नोट्स करके। जी हाँ, अगर आप चाहते हो वॉइस नोट्स सेव करके रखना तो सिंपली प्लस वाले बटन के ऊपर आप लोग को टैप करना है। यहाँ पे ये जो सबसे पहला वाला जो आइकन दिखेगा इसे आप लोग को टैप करना है और यहाँ पे आप लोग को जस्ट ओके कर देना है। और जो भी मैं अभी यहाँ पे बोल रहा हूँ वो सब कुछ यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है। रिकॉर्ड होने के बाद सिंपली आप लोग को इसे स्टॉप कर देना है और अभी आप सुनिए।
को जस्ट ओके कर देना है और जो भी मैं अभी यहाँ पे बोल रहा हूँ वो सब कुछ यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है। रिकॉर्ड होने के बाद सिंपली आप।
तो इसके अलावा और भी काफ़ी सारे हमें फीचर्स देखने को मिलता है, जैसे कि गैलरी के अंदर और भी बहुत सारे फीचर्स है, कैमरे के अंदर और भी काफ़ी सारे फीचर्स है। इसके बारे में मैं ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो बना कर रखा हूं, तो उन सारे वीडियोस को आप जाके चेकआउट कर सकते हो। आई बटन में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। इसी तरीके का और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कैसा लगा आपको ये वीडियो और कौन सा फीचर आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया, आप नीचे मुझे कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.